नमस्कार चात्रों, RK विज्याग, PG माह विज्याले, कालवार जेपूर की, ओनलाइन क्लासों में आपका स्वागत है चात्रों आज हम बेफर थर इर इतियास विशे के पेपर पॉर्थम के बारे में हम चर्चा करेंगे जात्रों जो आज हमारा चर्चा का टॉपिक रहेगा वो टॉपिक हमारा है बंगाल में ब्रिटिश से प्रगुत है और इसके अंग्रेज़ों दुवारा व्यापार के मकसद से एक कमपनी की स्थापना की गई कब की गई 1680 के अंदर और उस कमपनी का नाम था इस इंडिया कमपनी अर्थार भारत के अंदर व्यापार करने के लिए कमपनी जो आई तो चात्रों जो ये व्यापार के मकसद से भारत के अंदर आई थी और इस कमपनी ने क्या किया धीरे धीरे भारत की राजनितिक राजनि दाथा भारत की जो सक्तियों जो चोड़ी शक्तियां थी वह आपस के अंदर लड़ रही थी भारत के अंदर आपसी फूट का फाएदा उठाकर इन अंगレुजह क्या किया कि भारत पर कबजा कर लिया चांतरों तो यह वावार के मकसण से भारत में आई थी परंटू इसने भ बंगाल के चेत्र पर अदिकार किया गया और बंगाल के अंदर इसने दो युद लड़े कौन से पहला युद्ध था सत्रासुआ दावनसी के अंदर प्लाशी का युद्ध था दूसरा युद्ध था practicator 1754 के और बक्सर का उद्य तो इन दोनों युद्धों को लड़के निंगाल पर ऑफ हो इन ऌपकार इस परकार से हैasne लिगण ब्रिठिस परबूत है सिक शाफित थी और वी रखतर पर इस ब्रॉत है यह बन गॉल तो टो यह बंगाल पर जो ब्रिटिस प्रभूत्व इस्ताफित हुआ ये ब्रिटिस प्रभूत्व था चात्रों जो अंग्रेजों दुआरा जो बंगाल पर कब्जा कर लिया गया तो चात्रों आज हम चर्चा करते हैं प्रभूत्व किस प्रकार से इस्ताफित हुआ तो इसे की हम पूरी जो चर्चा करते हैं तो चात्रों बंगाल प्रभूत्व है तो चात्रों इसके बारे में हम मुगल काल में सबसे संपन रज्जे बंगा था संपन रज्जे में ब्रिटेन में इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होई के इस्थापना होई इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होई इस्तापना कोई इस्ट इंडिया कंपणी ने भारत में इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना का उप्देश शे की स्थापना का उप्देश शे इस्थापना का उप्देश शे भारत में गापार करना था भारत में व्यापार करना था इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना का उप्देश शे क्या था चात्रों भारत में व्यापार करना था एस इंडिया कंपणी का जो भारत में उद्देश्य था कि व्यापार करना छत्रों इस इंडिया कंपणी ने भारत में गुज़ात के सूरत को केंदर बनाकर अपना व्यापार करना दिया इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के सूरत को केंदर बनाकर भारत के सूरत को केंदर बनाकर अपना का फार प्राद हो लिए अपना प्राद प्राद किया चात्रों इस्ट इंडिया कंपनी ने धीरे धीरे भारत के अन्य हिस्टों में इस्ट इंडिया कंपनी ने इस्ट इंडिया कंपनी ने इस्ट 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 अपने पाव जमाना शुरू किये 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 बंगाल मुगर् सामराजी से परथक होने वाला परथमराजी था प्रथक होने वाला प्रथम राज्जे था प्रथम राज्जे था साथ ली इस्ट इंडिया कंपनी के अधिन होने वाला प्रथम राज्जे था इस्ट इंडिया कंपनी के अधिन होने वाला प्रथम राज्जे था तो चात्रों मुगल काल के अंदर जो अब ये ब्रिटिस प्रभाव कैसे बढ़ता है चात्रों वह हम देखते हैं कि ब्रिटिस प्रभाव वह बंगाल पर किस प्रकार से बढ़ रहा है तो चात्रों हम देखते हैं कि इस्ट इंडिया कंपनी एं इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1620 के अंदर हुई थी और व्यापार के मकसद से ये हुई है मुगल काल के अंदर भारत के अंदर जो सबसे संपन रज्जे था वो संपन रज्जे बंगाल था आर्थिक दुर्ष्टी से बंगाल अत्यपी मैध पूर्ष्टी से अन्य राज्यों की तुल्lly में बंगाल सबसे संपन था शब्स्वास ब्रिटैन में इसी इंग लिया कमपणी की स्थापना होई कहां पर हुई है ब्रिटेन में इसे हम इंग्लेंड के नाम से भी जानते हैं इस ब्रिटेन को किस नाम से जानते हैं हम इंग्लेंड के नाम से भी जानते हैं पहले इंग्लेंड कहला दाता और आज तल इसे हम ब्रिटेन कहते हैं कि जातरों तो ब्रेटम में East India Company की इस्थापना में इस्थापना था। सामराज इस्ताप्वित करना इसा। इस्था इस नहीं था। केवल यहां पर व्यापार करने के लिए कमपणी भारत में आई थी। इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के सूरत को केंदर बना कर अपना व्यापार प्रारम किया, चात्रों ये सूरत कहां पर आता है, गुजरात केंदर कहां आता है, गुजरात केंदर ये सूरत आता है, उसे सूरत को केंदर बना कर जो इस्ट इंडिया कंपनी थी, इस्ट इंड में पाउं जमाना शुरू किये अब पहली फैक्टरी सूरत में खोली उसके बाद में उसने किया है कि अभारत के अन्य हिस्सों में भी अपनी फैक्टरियां इस्तापित करनी प्रादम कर दी और जो यह अब बंगाल की तरफ बड़े और बंगाल के अंदर भी इनोंने क्या कि कि अपनी फैक्टरियां बनाने शुरू की चातरों बंगाल मुगल सामराज्ये से प्रतक होने वाला प्रतम राज्ये था जो विशाल मुगल सामराज्ये था इसमें से सबसे पहले जो टूटा शेत्र टूटने वाला चेत्र प्रतक होने वाला चेत्र कौन सा था बंगाल था तो चाहतों जो बंगाल था ये क्या था कि मुगल साम राज्जे से पर्थक होने वाला पर्थम है जो छेतर था और इस्ट इंडिया कमपनी की अधीन होने वाला भी पर्थम राज्जे था तो अधीन होने वाला भी पर्थम राज्जे था तो अधीन भी कौन सा राज्जे हु अपने वाला भी प्रत्व में राज्य हैं तो चात्रों इसके बाद में आगे देते हैं कि अंग्रेजों द्वारा जो अपने प्रभाव जबा रहे हैं अपने पाव पसा रहे हैं भारत वर्स के अंदर तो यह हम देते हैं अब अंग्रेज क्या कर रहे हैं खात्रों तो देख कि अंग्रेजों दवारा, सोला सुन अभे इस्वीमे, कालकता, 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 कि हुगली नामक इस्थान पर, अपने पेर जमा कर व्यापार विष्थार किया, अपने पाउं जमा कर या पेर जमा कर व्यापार का विष्थार किया, जमा कर विष्थार किया, धीरे धीरे बंगारों की राजनिती में, धीरे धीरे बंगारों की राजनिती में हस्तक से प्रारण किया, पष्टक से प्रार किया, और, का लां कर में बंगार किया, कालांतर में बंगाल का दिकार कर लिया जो अंग्रेज ये अंग्रेज उद्वारा 1690 हिस्वी के अंदर अब ये सूरत के अंदर इनों ने जो फैक्टरी डाली थी गुजरात के उसके बाद में धीरे धीरे करके ये भारत के अने इस्वी में भी अपना व्यापार करने लगे और इसी संदर इनों क्या किया कि 1690 हिस्वी का समय था 1690 हिस्वी के अंदर कलकत्ता के हुगली नामगिस्थान पर इनों ने क्या किया कि अपने पेर जमा दिये तो इस्ट इंडिया कमपनी के जो पेर है वो कलकत्ता के हुगली नाम अगिस्तान पर उन्होंने जमाए और वहाँ से जापार करने लगे धीरे धीरे बंगाल की राजनिती में हस्तक से हस्तक से किया हस्तक से प्रारम कर दिया तो अंग्रेजों ने धीरे धीरे क्या किया बंगाल की राजनिती में हस्तक से प्रारम कर दिया और खाला अंतर में संपुर बंगाल पर अधिकार कर लिया चात्रों जो बंगाल है बंगाल क्या है कि अंग्रेजों की अधीन होने वाला भारत का प्रथम जो चेत्र था कोनसा चेत्र था बंगाल था तो बंगाल प्रंग्रे जो दिकाल कर लिया वह दिखते हैं कि जो बंगाल प्रलिया में और लात की नवाब बंगर के रवाद अली इव गासर यह जो क्या मैं के कि debates बोशान करें कि व्यास पर लिछ्रा अलिव รति खाल अली गार को ओली आप Theater को ये तरुमख्मक्त हेता डिवंगार प्टशंग हgens और ऐनका साशंगास्ग का था सकता ह सुचाली सरेका 176 से देगे 1756 की विज्ञार कि जोग को फिराकर्मायग था अलिवर्दी खा, इसके बारे में चाचा करते हम, अलिवर्दी खा, एक योग्य प्राकर्मी शेना नायक था, योग्य प्राकर्मी शेना नायक था, इसके समय मराठों ने लगातार बंगार प्राकर्मी शेना नायक था, इसके समय मराठों ने लगातार बंगार प्राकर्मी किये, लगातार बंगाल प्रागुन किये जिससे बंगाल को काफी आर्थि खानी खानी पड़ी जिसके एक आरण बंगाल को काफी आर्थि खानी उठानी पड़ी आर्थि खानी उठानी पड़ी 1751 में 1751 में मराग्र नथा अली पर्दी खान के मद्दे समझोता हुआ अली पर्दी खान के मद्दे समझोता हुआ जिसमें बारा लाग वार्सिक चोथ जिसमें बारा लाग वार्सिक चोथ वार्सिक चोथ कर इकर था वार्सिक चोथ कुली खान के चोथ कुली समझोता हुआ निश्चिक हुआ मराठों को देना निश्चिक हुआ अलिवर्दी खा के समय अलिवर्दी खा के समय बंगाल में बंगाल में राय जुबलब जगज सेख राय दुल्ब जगज सेख जगज सेख महताब राय महताब राय शरूप चंद्र शरूप चंद्र महताब राय शरूप चंद्र राजा राम नाराय राजा राम नाराय राजा राम नाराय जेसे हिंदुों का परभाषा परभाषा नुदुों का परभाषा इने कुछ इन्हें नों को सम्मादन anlatने किया गया से सब्सक्राइब जिया गया कि इने नों को सम्मान ये बड़ालन किया गया इसके समय बंगाल का अधिकासव आपाग हिंदुओं के हाथ में था अल्बर्धिक खागी था समयِ अभी एक में रेंगी सक्षिम को अध्यों के समय था हम स्थानीज मनकाज निया Newman अधिकासव नियान स्था स्था睡 अधिकांस व्याबार हिंदुओं के हाथों में था हिंदुओं के हाथों में था चात्रों जो नवाब oni वर्दिखा हैं नवाब अलिवर्दिखा के समय जो dh अलिवर्दिखा का 1740 इसवी से लेकर 1756 तक जो नवाब अलिवर्दिखा है ये गद्धी पर रहे चात्रों अलिवर्दिखा एक योग्य प्राकरमी शेना नायच था इसके समय मराटों ने लगातार बंगार पर आकरमन किये तो अलिवर्दिखा जब राजा था तो इनके समय क अंदर जो मराटा थे तो मराटा क्या कर रहे थे कि लगाता आकरमन कर संजी होती है समझोता होता है इसके हम दो था बारा लाग मिपे तो वार्सिक चोथ क्या था कर था अ कर था मराठा थे मराठा चोथ तता सरदेस्य की नामक जो कर वसुलते थे तो इसके अंतर करते बारा लाग वार्सिक जो चोत नामक जो कर था वो तथा उडिशा का जो चेत्र था जिसे हम उडिशा भी कहते हैं तो ये चेत्रे जो मराठों को अलिवर्दी खा को देने पड़े तो अलीगवर्दी खाने बारा लाग वार्शिक कर तथा उनिशा का चेतर मराठों को दे दिया तब जाकर मराठों के आकरमने जो बंगाल पर रुके चातरों अलीवर्दी खानके समय बंगाल के अंदर हिंदूओं का प्रभाव था जो हिंदू व्यापारी थे उनका प्रभाव था इसका प्रभावतार राजा मानिक चंद्र जैसे हिंदू का प्रभावतार इन हिंदू को सम्मान जनक पद परदान किया। जनक परदान किया प्रभावता इन हिंदू जव्यापारी प्रभावतार चाक्रों हम आगे लिए प्रभावतार इन है यू जनक परदान को बंगाल का प्रभावतार रहा उसके वाले में चार्चा करते हैं। तुछा थो अली वर्दि खांवे ईस्ट इंडिया कंपनी के संबंद। अली वर्दी खांवड एंद० एंडिया कंपनी के संबंद। इस इंडिया कंपनी के संब्द के संब्द कभी भी मेंत्री पून नहीं रहे क्योंकि इस इंडिया कंपनी का कहना था कि इस इंडिया कंपनी का कहना था कि कहना था कि East India Company का कहना था कि मुगल बादशाह के आदेश के नुसार मुगल बादशाह के कहना था कि मुगल बादशाह के आदेश के नुसार उन्हें व्यापारिक स्विधाय नहीं दी जा रही व्यापारिक स्विधाय नहीं दी जा रही नहीं दी जा रही है अलिवर्दी खाका कहना था अलिवर्दी खाका कहना था कि कमपनी को जो स्विधाय दी जा रही है वे उनका दुप्योग कर रही है इस्ट इंडिया कमपनी को जो स्विधाय दी जा रही है लुप्योग कर रही है उनका दीजिए कंपनी को जो कर रही है दुप्योग कर रही है अलिवर्दी खाका ने कहा अलिवर्दी खाका ने कहा कि अलिवर्दी खाका ने कहा कि अलिवर्दी खाका ने कहा कि अलिवर्दी खाका ने यूरोपियनों की तुल्ला मदु मखियों से की अदिवर्दी खाने युरोपियनों की तुला मदु मखियों सेगी मदु मखियों से सेगी मदु मखियों सेगी और कहा की और कहा की कहा की अब क्या आद इवर्दी खाने युरोपियनों के बारे में वो देखते हैं चात्रों इन्हें नहीं चेड़ा जाए तो सहर्द देगी इन्हें नहीं चेड़ा जाए तो शहर्द देगी और छेड़ दिया जाए तो कार कार कर मार देगी 10 अप्रेल 1756 को इसके पुत्र नहीं था इसके पुत्र नहीं था इसके तीन पुत्रिया थी इसके तीन पुत्रिया थी जिसमें जिसमें सबसे चोटी पुत्री के पुत्र है जिसमें सबसे चोटी पुत्री के पुत्रें शीराजु दोजापू शीराजु दोजापू अपना उत्रादेकारी बनाया अपना उत्रादेकारी बनाया जो नवाब अली वर्दी खा है तो नवाब अली खर्दी खा के बारें हम देखते हैं कि अली वर्दी खा वे इस इंडिया कंपनी के जो संबंध थे कभी भी मदूरे नहीं रहे कारण क्या था कि अली वर्दी खा था ये इस्ट इंडिया कंपनी को संदे की दरश्टी से देखता था और इस्ट इंडिया कंपनी थी ये भी अलिवर्दी खा को क्या करती थी संदे की दरश्टी से देखती थी अर्थे इन दोनों के संबंद कमें भी मदूर नहीं रहे और ये दोनों ही एक दूसरे को संदे की दरश् जो इस प्रकार की जो इस प्रकार की जो फिरख एपर करने का यह आदेस लिखाये थे और इस प्रकार ऑधशा की तरफ वो बंगल का नवाभ अली वर्दी खा हमें नहीं दे रहा है तो इसका रच क्या हुआ कि दोनों के अंदर जो मतवेत था तो दूसरी तरफ अली वर्दी खा थे तो अली वर्दी खा ये कहा कि इस्ट इंडिया कंपनी को जो सुईधाई दी जा रही है कि इस्ट इंडिया कंपनी को हम सुईधाई तो दे रहे हैं लेकिन जो इस्ट इंडिया कंपनी है इन सुईधाओं का क्या कर रही है दूरूपियों कर रही है अते जो हम इस्ट इंडिया कंपनी पर यह नतरे इस्थाफित करना चाहा रहे है तो शातरों दोजों की बातों के अंदर क्या है कि वीरुदा बासुठ बने गया तो एक परप तो क्या है कि जो East India Company ये कहती है कि मुगल पाश्याद वारा हमें जो सुभ़धाई परदान की गई है वो पूरी सुभधाई बंगाल का नवाब है वो हमें नहींदे रहा है तो अलिवर्डी खाँ जो बंगाल के नवाब है वो यह कह रहा है कि हम जो सुजदाएं दे रहे हैं परन्तु जो इस्ट इंडिया कंपनी उसका दूर्पयोग कर रही है छात्रों इसके अठिक जो जो अलिवर्दिखा का मैधवूर्ण कथन था यह मैधवूर्ण कथन बहुत Morsz इंपोर्डेंट चात्रो नुटाइब में भी पूछा जाता है तो चात्रों इसमें क्या था कि अलिवर्दिखा ने उर्पियनों की दुल्ला उर्पियनों की धुला मदुमक्यों से की जिसे की बदो मक्यों से की और कहा कि उसको yell दे तoh क्या क arqu काट कर हमारे चेर देते उस पे तो हमारे पे आकरन न करेगी अटेक करेगी और हमें काट काट के मार देगी और इसे प्रकार सेvenir जो अली वर्दी खाने येरोपीयन जो थे येरोपीयन के बारे में चायाये फ्रांसिज हे जो चाये मार देंगे तो चात्रों ये जो कहा किस ने कहा ये नवाब अलिवर्दी खान वारा कहा दिया 10 अपरेल 1756 का समय था और आयू 82 वर्श की हो चुकी थी किसकी अलिवर्दी खा की तो अलिवर्दी खान की मृत्यू 10 अपरेल 1756 को 82 वर्श की आयू में हो गई किसकी मृत्यों यह अली वर्दी खां की मृत्यों गई और अली वर्दी खां था तो उसके कोई पुत्र नहीं था केवल उसके तीन पुत्रियां थी और अली वर्दी खां ने अपनी तीनों पुत्रियों में से सबसे चोटी जो उसकी पुत्री थी उसके पुत्र मतलब अपने बनता है वो बनते हैं सिराजु दोला अगला सासक बनता है वो सिराजु दोला का भी वही था कि जिस प्रकार से अंग्रेजों के संबंद थे वो अली वर्दिखां से मेत्री पून नहीं थे उसी प्रकार से जो सिराजु दोला के संबंद भी अंग्रेजों से मेत्री पून नह अगी दिखार कि दुड़ति आती हैं 10 अफ्रिल 1756 अगले राजाबिक ऐसे से अंग्रächstर भुंदरantage उसने उसे बुकाबला किया जी और शी राज जो प्ला शीराजू गोला शीराजू गोला चात्रों सासंकाल सासंकाला सatrásotचप विसे लेके.... सासंकाल अट्रों सापनीसै सासंकाल अध्यंति अलो। अग्रेजों से संगर्स के कारण अग्रेजों से संगर्स के कारण जब लड़ाई चलेगे लड़ाई लड़ेंगे तो चातरों पर प्रठम जो कारण है वो इंका है राजनीतिक कारण राजनीतिक कारण शिराजु बोला ने नवाब बंते ही अपने सासन को सुद्रण करने का प्यास किया शिराजु बोला ने नवाब बंते ही अपने परसासन को सुद्रण करने का प्यास किया शुद्रण करने का प्यास किया शुद्रण करने का प्यास किया अंग्रेजों के प्रभाव को कम कर दिया बंग्डाल में अंग्रेजों के प्रभाव को कम किया अंग्रेजों के प्रभाव को कम किया अंग्रेजों नवाब सिराजु बोला के अंग्रेजों नवाब सिराजु बोला के विरोधियों जैसे तनिटी बेगम घसीती बेगम घसीती बेगम घसीती बेगम राजबल्लग शोकत जंग शोकत जंग गसीटी वेगम दिवान राजबल्लग शोकत जंग को साइता प्रदान की को साइता प्रदान की जो अंग्रेजों से संगर्स होने का कारण क्या है कि शिराजबल्ला ने राजनितिक कारण कि शिराजबल्ला ने नवाब बनते ही प्रसासन को सुद्रण करने का प्रियास किया तो बंगल में अंग्रेजों के प्रभाव को कम कर दिया अंग्रेजों ने नवाब सिराज हुदोला के विरोधियों जैसे गसीती बेगम, दिवान राज बल्लब, सोकत जंग, उत्ताब मीर जाफर इसको सरक्षन परदान किया तो अंग्रेज नवाब के जो इद्रोईयों को सरक्षन परदान कर रहा है, और इधर नवाब क्या कर रहा है, अंग्रेजों का प्रभाव कम करने का प्रियास कर रहा है, तो यसी इस्तद्धी के अंदर दोनों में क्या हुआ, शंगर से प्रारण हुआ, कि ये जो प्रमुपी कि अग्रेजियों के प्रतिशंदेश कि अग्रेजियों के प्रतिशंदेश